हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूं oppo A54 mobile में fingerprint लॉक कैसे लगाया जाता है। तो पूरी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो से मिल जाएगी। अगर दोस्तों आपने इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देख लिया तो दोस्तों मैं 100% गारंटी लेता हूं आपको यूट्यूब पर दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि oppo a54 mobile में fingerprint कैसे लगाया जाता है। तो चलिए दोस्तों सब कुछ मैं आप लोगों को लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूं आप लोगों के सामने। तो दोस्तों साइड में पड़े हुए मोबाइल की स्क्रीन पर देखिए, यहाँ पर आप लोगों को दिखाया जाएगा। तो आप लोगों को दोस्तों करना क्या होगा, मोबाइल की दोस्तों जो सेटिंग आती है मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन होने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए पासवर्ड का दोस्तों ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो दोस्तों ताला का ऑप्शन बना हुआ है, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए ऐड fingerprint लिखा हुआ है, तो दोस्तों इस ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर सेकंड चल रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए कंटिन्यू का ऑप्शन आ चुका है, तो इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए इंटर पासवर्ड, तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर एक पासवर्ड बनाना होगा। तो आप दोस्तों यहाँ पर कोई सा भी पासवर्ड डाल सकते हैं। यहाँ पर हो सकता है आप लोगों को ब्लैक स्क्रीन दिख रही हो, तो यहाँ पर आप लोगों को पासवर्ड बना लेना है। तो दोस्तों मैं पासवर्ड डाल देता हूँ। उसके बाद दोबारा से वेरीफाई वही पासवर्ड करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आप दोस्तों यहाँ पर देखिए कि fingerprint बता रहा है कि लगाइए, तो दोस्तों ये जो है उंगली मैं फिंगर में अभी जो है फिंगर लगाऊंगा इसमें, तो दोस्तों लगाया। देखिए आप सही तरीका क्या है दोस्तों फिंगर लगाने का, दोस्तों चारों तरफ से घुमा घुमा के दोस्तों लगाना है। किसी प्रकार से आप जो है उंगली लगाओगे फ़ोन में तुरंत दोस्तों आपका लॉक ओपन हो जाएगा। तो आप चारों तरफ से इस प्रकार से घुमा घुमा के लगा दीजिए, जैसे दोस्तों मैं लगा रहा हूँ। लगाने के बाद दोस्तों यहाँ कंटिन्यू का ऑप्शन दोबारा से आएगा, इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद थोड़ा और रह गया है, फिर से आप लगा दीजिए फटाफट, इस प्रकार से लगाया जाता है। तो दोस्तों मैं लगा देता हूँ फटाफट। अब दोस्तों देखिए कंटिन्यू का ऑप्शन दोबारा से आ गया है ऑप्शन, इस पर मैंने क्लिक किया तो दोस्तों ये लॉक सक्सेसफुली लग चुका है। मैं बैक करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। बैक किया, बैक करने के बाद स्क्रीन में ऑफ कर देता हूँ और जैसे ही उंगली लगाऊंगा तुरंत दोस्तों जो है ओपन हो जाता है। तो इस प्रकार से oppo a54 mobile में fingerprint लॉक लगा सकते हो बड़ी ही आसान तरीके से।